नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं फिर से एक नया स्टॉक के बारे में बात करने वाला हूँ। तो जो स्टॉक के बारे में बात करने वाला हूँ वो फ्यूचर के लिए आपको अच्छा खासा रिटर्न और अच्छा खासा पोर्टफोलियो बना सकते हैं इस स्टॉक को लेकर। तो इसी के बारे में मैं पूरा यहाँ पे डिटेल्स आपको बताऊंगा। और हाल ही में आज ही के दिन उसका क्वार्टर वन का रिजल्ट भी पब्लिश हुआ है, तो पूरा डिटेल्स यहाँ पे आपको मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं डेली बेसिस नया से नया स्टॉक इन्फॉर्मेशन और स्टॉक न्यूज़ और मार्केट का न्यूज़ इस चैनल में ले आता हूँ। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो पहले मैं कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन आपको दिखा दूँ एक बार। Thirty four thousand seven hundred crore market capitalisation है और जिसका पी ओ रेशियो देखिए साठ रुपया चल रहा है, मतलब पी ओ रेशियो अभी भी हाई में चल रहा है। और डिविडेंड भी कंपनी देखिए पॉइंट फोर सेवन परसेंट का कंपनी डिविडेंड भी दे चुका है और जिसका फेस वैल्यू एक रुपया है। और यहाँ पे देखिए टोटल कंपनी के पास जो कैश है, मतलब कैश इन हैंड है three hundred twenty four crore यहाँ पे टोटल कैश है। तो उसका कंपनी का डेप्थ भी आप देख लीजिए एक सौ आठ करोड़ टोटल डेप्थ है। ये जो डेप्थ दिया गया है वो टोटली लॉन्ग टर्म के डेप्थ है। तो कंपनी बिजनेस करने के लिए लॉन्ग टर्म के लिए एक सौ आठ करोड़ का लोन लेकर बैठा हुआ है। कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है वो एक बार देख लीजिए। सेल्स ग्रोथ यहाँ पे देखिए, टोटल जो सेल्स ग्रोथ है वो यहाँ पे एक साल में ग्यारह परसेंट का डाउन, मगर तीन साल में थ्री परसेंट, पाँच साल में चार परसेंट। और इसका टोटल जो डेप्थ है मैं पहले ही बता चुका हूँ पॉइंट जीरो टू परसेंट का डेप्थ है। कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न एक बार देख लीजिए। प्रोमोटर के पास कितना है, प्रोमोटर के पास thirty percent, D I के पास thirty four percent, F I के पास, पब्लिक के पास एटीन परसेंट, एफ I के पास सेवेंटीन परसेंट। मतलब देखा जाए सबके पास करीबन बराबर ही शेयर यहाँ पे खरीद के रखा है, क्योंकि कंपनी बहुत ज़बरदस्त है इसलिए सभी इस शेयर को खरीद के रखा है, अभी तक होल्ड करके रखा है, क्योंकि अच्छा खासा रिटर्न फ्यूचर में देने वाला है। क्योंकि देखिए ये जो बिजनेस पैटर्न इसका है, इसका जिसका जो जो मेन बिजनेस का मॉड्यूल है तो बहुत अच्छा खासा मॉड्यूल है, इसलिए फ्यूचर के लिए आपको अच्छा खासा यहाँ पे रिटर्न देखने को मिल सकता है। कंपनी का नाम आप देख लीजिए वोल्टास इंडिया। आप सभी जानते हैं वोल्टास के बारे में। इलेक्ट्रॉनिक्स जितने सारे प्रोडक्ट्स होता है वो वोल्टास कंपनी बनाता है। Electronics and electrical product totally Voltas company बनाता है। तो इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत अच्छा है। और इसका देखिए आज के दिन जो रिजल्ट पब्लिश हुआ है उसके बारे में देख लीजिए। टोटल जो रेवेन्यू, टोटल जो इनकम कंपनी ने किया है वो एक हज़ार आठ सौ साठ करोड़, पिछले क्वार्टर में दो हज़ार छह सौ तिरासी करोड़ था। मतलब देखा जाए पिछले क्वार्टर से कम हुआ है रिजल्ट, और पिछले सालों से कंपेयर करें तो एक हज़ार तीन सौ चौंसठ करोड़, मतलब पिछले सालों से कंपेयर करें तो अभी इस साल में अच्छा खासा टोटल रेवेन्यू जनरेट हुआ है।
और आप और टोटल एक्सपेंस की बात करूँ तो कंपनी देखिए एक्सपेंस कम किया है पिछले क्वार्टर से। पिछले क्वार्टर में दो हज़ार तीन सौ चालीस करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, इस क्वार्टर में एक हज़ार छह सौ इकसठ करोड़ टोटल एक्सपेंस हुआ है। तो देखिए एक्सपेंस को माइनस करके जितना प्रॉफिट होगा, मतलब जो इनकम हुआ है उससे एक्सपेंस माइनस करेंगे तभी आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो आपका इनकम जितना है, आपका एक्सपेंस कम हुआ है तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस बारे के बारे में बात करूँ तो एक सौ अड़सठ करोड़ का यहाँ पे टोटल प्रॉफिट किया है कंपनी ने, आ, मतलब टैक्स पे करने से पहले। और पिछले क्वार्टर मतलब क्वार्टर में तीन सौ बीस और पिछले साल में एक सौ सात करोड़ टोटल प्रॉफिट किया था। तो नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ, मतलब जितने सारे टैक्सेस है उसको पे करने के बाद, जो एक्सपेंस टैक्सेस का है वो पे करने के बाद टोटल जो प्रॉफिट हुआ है एक सौ बाईस करोड़, पिछले क्वार्टर में दो सौ अड़तीस करोड़, पिछले सालों के क्वार्टर से कंपेयर करो तो आठ इक्यासी करोड़। मतलब देखा जाए पिछले सालों से कंपेयर करो तो अच्छा खासा जंप कंपनी यहाँ पे दिखाया है। फिर भी पिछले क्वार्टर मतलब पिछले आ, जो लास्ट क्वार्टर था उससे कंपेयर करें तो कंपनी ने बहुत प्रॉफिट यहाँ पे कम किया है। मतलब देखा जाए वन हंड्रेड करोड़ का यहाँ पे टोटल कम प्रॉफिट किया है। तो इसी के लिए थोड़ा सा स्टॉक में थोड़ा सा गिरावट देखने को मिलेगा। तो फ्यूचर के लिए आप लॉन्ग टर्म के लिए सोचिए, क्योंकि इसका लॉन्ग टर्म का जो year over year basis profit आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ, एक बार देख लीजिए। यहाँ पे देखिए year over year basis revenue देखिए कितना शानदार एक चार्ट पैटर्न बना रहा है। तो मतलब एक अप अप मूवमेंट में ही जा रहा है। तो पिछले सालों में seven hundred seven thousand six hundred, इस सालों में seven hundred five seven thousand five hundred. तो देखा जाए कंपनी एक लेवल में परफॉर्मेंस कर रहा है। नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ, पिछले सालों में पाँच सौ नवासी और इस सालों में पाँच सौ नवासी, तो बराबर के प्रॉफिट यहाँ पे देखने को भी मिल रहा है। तो डेप के बारे में बात करूँ, कंपनी के पास डेप में पहले बता चुका हूँ पॉइंट जीरो फाइव परसेंट का डेप भी है। तो पूरा डिटेल्स यहाँ पे आपको मैं दिखा चुका हूँ। आप चार्ट पैटर्न के बारे में एक बार देख लीजिए। आज के दिन करीबन देखा जाए वन परसेंट का जंप, क्योंकि कंपनी का जो रिजल्ट है वो पिछले क्वार्टर से अच्छा खासा हुआ है, इसीलिए कंपनी ने अच्छा खासा यहाँ पे डाउन पहले डाउन मूवमेंट दिखाया, उसके बाद फिर से रैली दिखाया। तो देखिए कंपनी का आप एक दिन के चार्ट पैटर्न देख के क्या होगा, आप इंटरडे करने वाला है तो ठीक है, तो इंटरडे आप करेंगे तो इसके लिए अप्स एंड डाउन आपको देखने को जरूरत है। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है तो आपको सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न देख लीजिए वन परसेंट रिटर्न, एक साल के देख लीजिए सेवेंटी फोर परसेंट रिटर्न, पाँच साल के देख लीजिए वन हंड्रेड एटी सेवन और मैक्सिमम देख लीजिए seven thousand seven hundred percent का रिटर्न। कितना अच्छा खासा अप ट्रेंड मूवमेंट यहाँ पे कंपनी दिखा रहा है, आप देख सकते हैं। तो अभी तो पी रेशियो बहुत हाई हो चुका है, तो थोड़ा सा आपको चांस मिले, जब थोड़ा सा गिरावट देखने को मिले तब आप खरीदारी करने के लिए सोचिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए आपको पोर्टफोलियो अच्छा खासा बनाना हो तो मैं जितने सारे स्टॉक आपको बता रहा हूँ तो इस स्टॉक में आपको स्टडी करना चाहिए और इन्वेस्ट भी करना चाहिए। देखिए पहले आप स्टडी करिए, उसके बाद आपको लगे इस स्टॉक में आप इन्वेस्ट करेंगे तो उसके बाद इन्वेस्ट करिए, क्योंकि वोल्टास देखिए आप सभी जानते हैं वोल्टास के बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, आप खुद ही घर पे यूज़ करते हैं। तो तो एक बार मैं वोल्टास का प्रोडक्ट दिखा देता हूँ आपका घर में। देखिए जितने सारे इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट है, अब वोल्टास का ए सी, रेफ्रिजरेटर और वॉशिंग मशीन, फ्रिज, देखिए कूलर, बहुत सारे चीज़ वोल्टास के आप खुद ही घर में यूज़ करते हैं। उसके साथ वोल्टास के देखिए बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट भी है। तो इतने सारे प्रोडक्ट है, वो वोल्टास कितने सारे प्रोडक्ट के ऊपर काम करते हैं, तो इसके सारे चीज़ आपको घर में ज़रूर होगा। तो फ्यूचर के लिए देखिए ये चीज़ तो आपके घर में है ही, और फ्यूचर के लिए आप जो जितने सारे नया मॉडल आने वाला है उसको भी खरीदारी बढ़ेंगे, तो कंपनी अच्छा खासा ये एक प्रॉफिट बुक प्रॉफिट कमाएंगे, उसके बाद आपको भी अच्छा खासा रैली देखने को मिलेगा। तो इस टाइप स्टॉक में आपको जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है और फ्यूचर के लिए अच्छा खासा यहाँ पे स्टेबल हो सकता है। तो मेरे कहने का मतलब आप समझ चुके होंगे। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करिए, और कुछ भी आपको कमेंट करना है तो मुझे कमेंट करिए। तो इस वीडियो को सारे दोस्तों के साथ शेयर करिए, उसको भी इस स्टॉक के बारे में डिटेल्स जानकारी मिले। तो आशा करता हूँ आपको पूरा डिटेल्स जानकारी मिल चुका होगा। तो मिलते हैं इसी तरीके से नया स्टॉक के लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।